इस वीडियो में हम बात करेंगे NSE और BSE क्या है, NSE और BSE कैसे काम करता है, तो सब चीज़ जानेंगे डिटेल में इस वीडियो में, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। NSE और BSE हमारा इंडिया के दो मुख्य स्टॉक एक्सचेंज है। NSE का पूरा नाम नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ बिरानवे ईस्वी में हुई थी। NSE पर कुल सोलह सौ से ज़्यादा कंपनियां रजिस्टर्ड है। वहीं BSE का पूरा नाम बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है। इसकी स्थापना अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में हुई थी। इसमें कुल पचपन सौ से अधिक कंपनियां रजिस्टर्ड है। किसी भी कंपनी को अपने बिजनेस के लिए लोगों से रुपया लेना हो तो वो अपने कंपनी के शेयर को NSE या BSE या दोनों NSE और BSE पर रजिस्टर कराते हैं और आईपीओ के जरिए अपने बिजनेस के लिए इन्वेस्टर से पैसे लेते हैं। कोई भी रिटेल इन्वेस्टर NSE और BSE से डायरेक्ट शेयर नहीं खरीदते हैं, बल्कि यहाँ पर NSE और BSE शेयर को खरीदने और बेचने के लिए दो खिड़कियों के जैसा काम करता है। जैसे आप किसी भी सिनेमा हॉल में जाते हैं तो वहाँ पर जो टिकट बेचने के लिए खिड़कियाँ होती है तो नंबर ऑफ टिकट्स जो है उस सिनेमा हॉल का फिक्स है, लेकिन उसे बेचने के लिए अलग अलग खिड़कियाँ होती है। आप अलग अलग खिड़कियों से टिकट खरीदते हैं और जो टोटल टिकट बेचा जाता है जो कि उस सिनेमा हॉल में बैठने की संख्या है। उसी तरह से जो कंपनी रजिस्टर्ड होती है NSE और BSE दोनों पर उसके नंबर ऑफ शेयर्स फिक्स हैं। आप उसे NSE से खरीदिए या BSE से खरीदिए। और यहाँ पर जो NSE और BSE से उससे आप डायरेक्ट नहीं खरीद सकते हैं। तो यहाँ पर जो एजेंट वहाँ से हमें शेयर को खरीदने और बेचने में मीडिएटर मतलब कि एजेंट का काम करता है, उसे हम ब्रोकर बोलते हैं। NSE में रजिस्टर्ड कंपनियों के ग्रोथ और फॉल को दिखाने के लिए कई इंडेसेस बनाए गए हैं, जिसमें मुख्य इंडेसेस है Nifty fifty, Nifty bank, Nifty auto, Nifty pharma, Nifty I D और भी बहुत सारे हमारे इंडेसेस हैं, Nifty mid cap, Nifty small cap. तो इस तरह से जो कंपनियों के ग्रोथ और फॉल है उसको दिखाने के लिए या कहें अब हमारी इकोनॉमी को ग्रोथ और फॉल को दिखाने के लिए बहुत सारे इंडेसेस बनाए गए हैं। ये जो इंडेसेस हैं NSE और BSE के, वो हमारी इकोनॉमी के ग्रोथ और फॉल को दिखाते हैं, हमारे देश के ग्रोथ और फॉल को दिखाते हैं। वहीं BSE में भी बहुत सारे इंडेसेस बनाए गए हैं, S and P B S E Sensex, S and P B S E small cap, S and P B S E mid cap, बहुत सारे इंडेसेस बनाए गए हैं। कुछ जो इंपॉर्टेंट बातें हैं आपको ध्यान रखनी है शेयर को खरीदने और बेचते समय कि अगर आप इंट्राडे करते हैं तो अगर आप NSE से शेयर खरीदते हैं तो सेम डे आप BSE में शेयर को नहीं बेच सकते हैं। अगर आप सेम डे NSE पर शेयर को खरीदकर BSE पर बेचते हैं तो आपको बीस परसेंट की पेनल्टी पे करनी होगी, तो ये बात ध्यान रखना है। वहीं अगर आप डिलीवरी में शेयर लेते हैं, अगर उसमें वॉलेटिलिटी अधिक है तो आपको कंफर्म है कि टी प्लस टू पे आपको शेयर मिल जाएगा, तो आप सेम डे खरीद करके वहाँ पर बेच देते हैं BSE पे।
तो वहाँ पे अगर शेयर आपको मिल गया तो ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर टी प्लस टू डे बाद बेचते हैं आपके डीमैट अकाउंट में आने के बाद शेयर, तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हमारी जो सलाह है कि आप शेयर अगर NSE में खरीदते हैं तो NSE पे ही बेचें, आप BSE में खरीदते हैं तो BSE पे ही बेचें। आप पहले ही सेलेक्ट कर लें आपको जो ट्रेडिंग करनी है, जो इन्वेस्टमेंट करनी है, उसके लिए स्टॉक्स को NSE पे सेलेक्ट करना है या BSE में, दो स्टॉक एक्सचेंज में एक को चूज कर लें तो ज़्यादा बेहतर है। तो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी डाउट्स हो आपको स्टॉक एक्सचेंज के बारे में जो NSE और BSE है, और साथ ही आपको ये भी बता दें कि इंडिया में बहुत सारे स्टॉक एक्सचेंज है, मुख्य स्टॉक एक्सचेंज मात्र दो हैं, NSE और BSE. अलग अलग शहरों में इंडिया के कई और भी स्टॉक एक्सचेंज है जहां पर शेयर की ट्रेडिंग होती है, शेयर की खरीद बिक्री होती है। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं और कोई सलाह हो तो उस वो भी लिख सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बगल के बेल आइकन को दबा दीजिएगा।